तस्वीर हैं इस समय हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं उन्हें देखकर भी ऐसा ही लग रहा है कि जो बंगाल है वो इस समय रणभूमी युद्भूमी बना हुआ है शिशिर बजौरिया स्पोक्सपर्सन है बीजेपी का उनका में रुख करना चाहूंगी शिशिर जी सम समविधान देता है प्रदर्शन की इजाज़त लेकिन वो प्रदर्शन चांती पूर्ण होना चाहिए इस तरीके कि आज़नी जो की जा रही है क्या लग रहा है कि ये प्रदर्शन उग्रों गया ये भीड़ा आपके कंट्रोल से बाहर चली गई तो सही कहा कि समविधान प्रदर्शन का इजाज़त देता है हम प्रतिवाज कर सकते हैं इसलिए तो हम लोग तंतर कहलाते हैं और हम अपने त्रिनमूल के भाई को ये व्याद दिला दें अब इन लोग भूल गये इनका इनके अब्दल का जंक जो हुआता है इनके जो नीम है वो भी एक प्रतिवाज इसी धन का प्रतिवाज है साही प्रतिवाज उसको उसका नाम था राइटर चलो क्योंकि उद्दिनों सच्चिवाले का नाम था राइटर्ड उन्ने सो तिराणवे में 21 जुलाई को राइटर्स गह थे और वो CTM बना किया था मंतार मैंडिल जी को फिरस लोग तो और तुटन यहीं गोली थि कि जो भी बी हो कांकरेंगे 14 लोग शहीद हुए 14 लोग और वो क्या मुद्दा क्या था कि वोटर आईडि काड अभी क्या मुद्दा है जो कुरों को कुरों करों का है क्पाढ्ट हम क्या बोले कि हम इससरे प्रतिवाज कर अब हमको एक बात बताईए, यदि आज हमें ये कल गात को हमारा प्रतिवाद जो जलूस है, उसको ये लोकतांत्रिक या जिसको इनलीगल नहीं घोशित करते, हमें दिन दावन्ना पहुंचते तो हम एक पत्र देते, हम एक पत्र देते, वो पत्र गहन करते, मत्दावने जी भाग चुकी दीन बढ़ना छोड़के चार दिन हो गया, वो तो ही नहीं, यहां मुख्य सची को छोड़के गए हैं, अरे वो ले लेते, क्या हो जाता, क्या हो जाता, आप तो नेतिक जीत हमारी कल रात को ही हो गई, जबकि उत्तर बंगाल के चारो तरफ सेशन्स में हमारे कारी करता को, पस्चित पंगाल का पुलीस रेलवे प्लैट्फोर्म में घुट के पकट रात, यहां वो जानी सकता है, ठीक है, जवाब ले लेती हूँ, मानव जायस्वाल, टीमसी के नेता हमारे सार जुड़े हुए हैं, मानव जी अगर इजाज़त दे देते तो शायद शांती पून तरीके से बीजेपी के कारे करता है, बीजेपी के नेता पहुंचते सचिवाले, अपना पत्र देते और वापस लोट जाते, यह अपनी बात दर्ज कर देते, जनता तक संदेश पहुँच जाता, और इस तरीके की बवाल की स्तिती भी नहीं खड़ी होती, अधिम पहले तो सभी को मेरा नमस्कार है, नमस्ते सर, जी मैं आपको देख पा रही हूं, सुन भी पा रही हूं, बोलिए I cannot see you बहराल जो भी है, मैं जो आपको बोलना चाहता हूं, देखे, यह हमारे जो शिशिर बाजुरिया जाब है, यह बीजेपी के नेता है, बहुत अच्छी चीज़ उन्होंने बोली, 21 July 1993 को इनको याद आ गया, वो किसकी लड़ाई थी, और किन लोगों ने अपने प्राण करप्शन है, करप्शन तो इनके पास है, मज़ेप्रदेश की सरकार को इतना बढ़ा करप घोशित कर दिया गया, जब आपको मौका मिला, आपने पूरी बात रखी, आप मानव जी को अपनी बात पूरी कर ले ने दीजे, उसके बाद में फिर आपके पास आ जाओंगी, ए मानव जी बात पूरी करें, इस तरीके से इन्हों ने हमारे परांद के बच्छों को बरगला दिया है, देखे एक तरफ शुबेंदु अधिकारी रहते हैं, दूसी तरफ इंके सुकांतों जी रहते हैं, किसी तरफ अरूपम हाजरा जी रहते हैं, दिलिव गोश जी कहीं द इतना मदवेड है, यह जागरूत हो जाता है, यह बहुत जरूरी भी है, पीस्पूर यह बोलते हैं, लेकिन पत्थरबाजी यह करते हैं, यह पूरे देश में पत्थरबाजों की कश्मीरियत जो होती है, जिस तरीके से चलाते थे लोग, ऐसे पत्थरबाजी मुझे तो आ कि भाईया आप बोलना चाहती है, जो पुलिस महा काम कर रही है, वो मर जाए, लेकिन पत्थरबाजी खाते हैं, यह बैरिकेट तोरते रहें, गाली गलोज करते रहें, यह है बीजेपी का नया चबी, मैंने बीजेपी की नहीं पिक्चर, यह है बीजेपी का सिस्टा चाह, आप बोलना चाहती है, पत्थरबाजी लीगल है, पत्थरबाजी करना ज़रूरी था, बोतल फेकना ज़रूरी था, आज अगर पुलिस अपना कारे का निर्वाह कर रही है, तो इक एक रिव है इनको, आपको पता है कि शांती पूरवाग, आप करिये लेकिन जाहिए, विक पूछना चाहता हूँ मैडम, इनके क्या विधायक निकम में है, मानव जी आपने सवाल पूछ लिए, आप जवाब ले लेते हैं, मानव जी जवाब ले लेते हैं, शिशिर जी ये पत्थरवाजी, इस तरीके से आगजनी करना, पुलिस वालों के उपर जो वर्दी में है, जो अपनी ड्यूटी निवा रहे हैं, उनके उपर हमला बोलना, कि इसको आप ठीक मानते हैं, और अगर ये गलत का, अगर आप इसको गलत मानते हैं, तो फिर आप इसको कंट्रोल क्यों नहीं कर पाएं, बिन्दू बिन्दू से जवाब देऊ, पस्चिम मंगाल पुलीस, रेलवे पुलीस के जगा में कैसे घुसा, प्रशन एक, ये क्या उनका कारिय था, प्रशन दो, हम कब देखें अपने देश में की प्रतिवाव रैली को कंट्रोल करने के लिए केवल बैरिकेड नहीं लगा हैं, उसको जमीन में छेज करके गाथा गया है, जैसे कि कोई पाउंडेशन बनाया गया है, अरे भाई, हम भ बहुत एक प्रशिद काहवत है, क्या महाँ भारत अशुद हो जाता, हम जाके इन ये ताज़र देते, section 144 का इन्होंने जिकर किया, बहुत सही कहा, मानज जी, section 144 के हम तो इलाके में छोड़के, हम को कलकता में नहीं गुस्ति दिया गया, जा section 144 नहीं है, ये तो ये भी बोल है, वो प्रदर्शन करने की इजाज़त नहीं दे रही है, तो फिर तो प्रदर्शन कारी जो है, वो उगर होंगे, आप दोनों काई बहुत बहुत धनेवाद इस चर्चा में शामिल होने के लिए, जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए, बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए, और ये हैं इनकी बहु, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन, इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर, और डाउनलोड कीजिए एबीपी अपने स्मार्ट टीवी पर